नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है विक स्टॉक स्कूल। सो आज हम बात करेंगे SBI share के बारे में, जिसमें कि हमको आज के दिन गिरावट देखने को मिली। लगभग चार परसेंट के आसपास यहाँ पे हमको इसमें गिरावट देखने को मिली है और 184.60 के आसपास हमको अच्छा खासा यहाँ पे डाउन साइड की ओर आता हुआ देखने को मिला है। यहाँ पे आप देखिए तकरीबन अपना ये इसी कंसोलिडेशन जोन के अंदर यहाँ पे ये हमको ट्रेड करता हुआ देखने को मिला है। और यहाँ पे मैंने कहा था कि यहाँ पे लोअर लेवल्स के ऊपर आपको हमेशा इसमें बाइंग वगैरह करनी है और अपर लेवल्स के ऊपर इसमें यहाँ पे आपको सेल कर देना है। और यहाँ पे एक इसका अच्छा खासा यहाँ पे स्ट्रॉन्ग यहाँ पे रेजिस्टेंस बनता है, इसको यहाँ पे आज के दिन ये टच नहीं कर पाया। और साथ में पूरी मार्केट यहाँ पे डाउनफॉल के अंदर हमको देखने को मिली, जिसकी वजह से एसबीआई का शेयर भी हमको आज के दिन नीचे की ओर आता हुआ देखने को मिला है। सो आने वाले दिनों में इसमें क्या हमको लेवल देखने को मिल सकते हैं, अगर आपको बाइंग करनी है तो किस लेवल के ऊपर इसमें बाइंग कर सकते हैं, और यहाँ पे आने वाले टाइम में इसमें क्या हमको देखने को मिल सकता है, क्या यहाँ पे ये इसको तोड़ सकता है या फिर ये फिर से दोबारा इस लेवल को यहाँ पे तोड़ नहीं पाएगा और उसके बाद यहाँ पे ये डाउन साइड की ओर फिर से आ सकता है। और इसके बारे में हम पूरी वीडियो में डिटेल में बात करेंगे, सो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सो जो लोग मेरे चैनल पे नए आए वो कृपया यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, आप यहाँ पे सब्सक्राइब के बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। साथ में बेल आइकन के ऊपर नोटिफिकेशन के ऊपर ऑल कर दीजिए ताकि जो भी मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ हो वो आप तक आराम से पहुँच सकें। सो आज के दिन आप देखिए, आज के दिन SBI share के गिरने का कारण ये भी रहा कि यहाँ पे पूरी मार्केट जो है वो हमको डाउनफॉल के अंदर देखने को मिली है। लगभग निफ्टी बैंक आप देखिए तकरीबन पौने चार परसेंट यहाँ पे डाउनफॉल के नीचे की ओर हमको आता हुआ देखने को मिला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं तकरीबन आठ सौ अठतीस पॉइंट यहाँ पे हमको नीचे की ओर आता हुआ देखने को मिला है निफ्टी बैंक, जो कि यहाँ पे हमको काफ़ी टाइम से काफ़ी टाइम से आप देखिए यहाँ पे अपसाइड की ओर ही जाता हुआ हमको देखने को मिल रहा था। लेकिन पिछले पाँच छः दिन में अच्छी खासी अपसाइड की ओर आने के बाद यहाँ पे आज के दिन इसने हाई बनाने के बाद यहाँ से आप देखिए इसमें अच्छा खासा हमको बिकवाली देखने को मिली है। उसके बाद यहाँ पे हमको कल के लेवल के लोअर के आसपास यहाँ पे उससे भी नीचे हमको आता हुआ देखने को मिला है। सो यहाँ पे मैं एक और चीज़ आपको दिखाना चाहता हूँ। आप देखिए यहाँ पे निफ्टी बैंक जो है वो यहाँ पे जब भी इसने अपना यहाँ पे पिछला जो हाई बनाया था उसको तोड़ा है। यहाँ पे आप देखिए पहले इसका जो हाई था यहाँ पे ये वाला हाई हम इसको मानेंगे, उसके बाद यहाँ पे इसने तोड़ने के बाद फिर से हमको इसमें मार्केट में यहाँ पे अपर लेवल्स के ऊपर हमको अच्छी खासी सेलिंग देखने को मिलती है, जिसकी वजह से यहाँ पे पूरी निफ्टी बैंक जो है वो यहाँ पे हमको फिर से निचले लेवल्स के ऊपर आती हुई देखने को मिलती है। यहाँ पे आप देखिए फिर से यहाँ पे अपर लेवल्स के बाद डाउनफॉल के अंदर आया और फिर से यहाँ पे जब भी इसने अपसाइड की ओर गया और यहाँ पे देखिए एक नया यहाँ पे पिछले हाई के आसपास यहाँ पे हमको देखने को मिला, उसके बाद फिर से इसमें अच्छी खासी हमको सेलिंग देखने को मिली, जिसकी वजह से फिर से यहाँ पे थोड़ा डाउनफॉल की और यहाँ पे निफ्टी बैंक जो है वो आ गया। लेकिन ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज का यहाँ पे सपोर्ट होने के कारण यहाँ से इसने फिर से अपसाइड की ओर मूवमेंट दी और देखिए यहाँ पे पिछले हाई को यहाँ पे इसने क्रॉस किया इसको भी, और यहाँ पे पिछला जो इसका यहाँ पे हाई बना था उसको भी इसने क्रॉस करने के बाद फिर से हमको बिकवाली इसमें देखने को मिली है। सो इसका मतलब यही कि जब भी यहाँ पे ये अपने पिछले हाई के ऊपर यहाँ पे ट्रेड करता है तो यहाँ से हमको अच्छी खासी इसमें बिकवाली देखने को मिलती है। सो अपर लेवल्स के ऊपर इसमें अच्छी खासी बिकवाली देखने को मिलती है, जिसकी वजह से यहाँ पे थोड़ा निफ्टी बैंक जो है वो यहाँ पे थोड़ा स्ट्रगल करता है और उसके बाद थोड़ा डाउनफॉल के हमको आता हुआ देखने को मिलता है। सो इसी वजह से एसबीआई के शेयर के अंदर भी हमको नीचे की ओर आता, आज के दिन आता हुआ देखने को मिला। साथ में एक और चीज़ कि यहाँ पे इसका जो ये आप देखिए यहाँ पे रेजिस्टेंस बना हुआ है, इसको यहाँ पे ऊपर जाने के लिए इसको अच्छा खासा वॉल्यूम के साथ इसमें बाइंग करनी होगी, लेकिन यहाँ पे जो मार्केट है वो अपने ऊपर के लेवल से यहाँ पे डाउनफॉल की ओर आता जा रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पे एसबीआई का शेयर आज के दिन यहाँ पे अपने जो इसका आप देखिए 198 के आसपास रेजिस्टेंस है, इसको भी यहाँ पे ये टच नहीं कर पाया। यहाँ पे मार्केट गैप अप ओपन होने के बाद यहाँ पे आप देखिए एसबीआई का शेयर फिर से डाउनफॉल की ओर आता गया। सो यहाँ पे हमको आगे आगे आने वाले दिनों में इसमें क्या करना चाहिए, यहाँ पे मैं कहूँगा कि आपको यहाँ पे बिल्कुल निफ्टी फिफ्टी के ऊपर, यहाँ पे निफ्टी बैंक के ऊपर ध्यान देना चाहिए। अगर यहाँ पे हमको मान लीजिए कल के दिन यहाँ पे एक्सपायरी और यहाँ पे हो सकता है कि यहाँ पे ज़्यादा मूवमेंट हमको इसमें ना देखने को मिले डाउनफॉल की तरफ, क्योंकि आज अच्छी खासी इसमें गिरावट हमको देखने को मिली है। सो हो सकता है यहाँ पे इसी लेवल्स के आसपास हमको यहाँ पे और आता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पे एसबीआई की यहाँ पे देखिए तकरीबन वन सेवन वन एटी फोर के आसपास यहाँ पे हमको अभी देखने को मिला है। हो सकता है ये भी इसी लेवल्स के आसपास हमको घूमता हुआ देखने को मिल सकता है। सो अभी यहाँ पे मैं कहूँगा जब तक यहाँ पे मार्केट जो है वो थोड़ी नीचे की ओर ज़रूर आएगी। यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे मार्केट जो है वो बिल्कुल एक बार ऊपर की ओर गई, उसके बाद फिर से हमको थोड़ा डाउन ट्रेंड देखने को मिला, फिर से अपसाइड की ओर गई, फिर से हमको यहाँ पे थोड़ी कंसोलिडेशन देखने को मिल सकती है। और यहाँ पे जो ओवरऑल जो है यहाँ पे निफ्टी जो डाउ जोन्स है, डाउ जोन्स का फ्यूचर है वो भी हमको आज के दिन यहाँ पे थोड़ा नेगेटिव देखने को मिला, जिसकी वजह से यहाँ पे मार्केट में और भी यहाँ पे प्रेशर आ गया और यहाँ पे मार्केट अच्छी खासी यहाँ पे आप देखिए one point fifty eight percent down side की ओर देखने को मिली। सो यहाँ पे हमको ग्लोबल मार्केट्स के ऊपर भी यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा। अगर यहाँ पे ग्लोबल मार्केट्स आज के दिन यहाँ पे अच्छा खासा यहाँ पे अपसाइड की ओर जाती हैं, सारी ग्रीन में बंद होती हैं कल के दिन तक, तब यहाँ से हम कहेंगे कि जो निफ्टी बैंक है और एसबीआई का शेयर है वो थोड़ा हमको अच्छा यहाँ पे परफॉर्म करता हुआ देखने को मिल सकता है और फिर से यहाँ पे थोड़ा अपसाइड की ओर जाता हुआ देखने को मिल सकता है। लेकिन यहाँ पे जो अब अगर यहाँ पे ग्लोबल मार्केट्स जो हैं वो यहाँ पे हमको नेगेटिव में देखने को मिलेंगी तो ये तब यहाँ से मैं कहूँगा SBI SHARE जो है वो फिर से नेगेटिव की ओर आ सकता है और यहाँ पे अपना जो ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज है इसको इसके आसपास यहाँ पे दोबारा यहाँ पे सपोर्ट ले सकता है। सो आपको यहाँ पे तभी भी यहाँ पे मैं कहूँगा आपको बाइंग वगैरह नहीं करनी है, क्योंकि यहाँ पे मार्केट आप देखिए हायर लेवल से ऊपर होने के बाद फिर से डाउन ट्रेंड की ओर आया है। सो हो सकता है यहाँ पे ये ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज को यहाँ पे तोड़ भी सकता है अगर यहाँ पे हमको ग्लोबल मार्केट के अंदर आने वाले टाइम के अंदर यहाँ पे अच्छी खासी हमको गिरावट देखने को मिलती है। तो सो आपको यहाँ पे एसबीआई में अभी भी मैंने कहा था वेट करना है आपको, इस लेवल के अंदर आपको यहाँ पे बाइंग तभी करनी है, आपको बीच के लेवल्स के अंदर बिल्कुल भी बाइंग नहीं करनी है।
यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे तकरीबन 174 के आसपास यहाँ पे इसका बनता है। सो 174 के आसपास आपको यहाँ पे सेलिंग बाइंग करनी है और उसके बाद यहाँ पे इस लेवल के आसपास अगर यहाँ पे ये इसको नहीं तोड़ पाता है तब यहाँ पे आपको इसमें अपना जो प्रॉफिट है वो निकल जाना चाहिए, या फिर अगर आप यहाँ पे आप सेल कर सकते हैं यहाँ से। सो अभी यहाँ पे कोई भी पोजीशन बन नहीं बनती अभी, अब इसके बिल्कुल यहाँ पे बीच के अंदर यहाँ पे हमको देखने को मिला है। सो मान लीजिए अगर कल के दिन यहाँ पे ये मार्केट जो है वो थोड़ी डाउन ट्रेंड की ओर आती है और ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज को यहाँ पे आप अच्छा खासा सपोर्ट बनाती है, तब यहाँ से अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ी बाइंग कर सकते हैं। लेकिन मैं फिर भी कहूँगा कि यहाँ पे अभी मार्केट जो है वो अभी बिल्कुल यहाँ पे यहाँ पे आज के दिन इसमें अच्छी खासी वॉलेटिलिटी हमको देखने को मिली है। हो सकता है यहाँ पे थोड़ा सा और भी गिरावट हमको आने वाले एक दो हफ्ते के अंदर अंदर निफ्टी बैंक के अंदर देखने को मिल सकता है। सो आपको यहाँ पे मैं कहूँगा थोड़ा भी आप वेट कीजिए, अभी यहाँ पे इसी लेवल के ऊपर यहाँ पे ध्यान दीजिए 174 के आसपास, 174, 175 के आसपास। अगर इसके आसपास यहाँ पे हमको आता हुआ देखने को मिलता है और इसको तोड़ता नहीं है, इसके ऊपर यहाँ पे कंसोलिडेशन होती है, तब यहाँ से आप इसमें बाय की पोजीशन बना सकते हैं। अगर यहाँ पे मार्केट जो है वो थोड़ा अच्छा खासा यहाँ पे थोड़ा अप ट्रेंड की ओर आता है डाउन साइड की ओर आने के बाद। सो आज के दिन यहाँ पे हम देख लेते हैं इसमें जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम भी हमको यहाँ पे कल के मुकाबले आप देखिए थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिला है। सो यहाँ पे मैं कहूँगा जो लोगों ने यहाँ पे इस जगह पे यहाँ पे इस इसके लोअर लेवल्स के आसपास 175 के लेवल के आसपास इसमें बाइंग वगैरह की थी, वो यहाँ पे आज के दिन इसमें अच्छा खासा यहाँ पे इन्होंने सेल आउट किया और अपना प्रॉफिट यहाँ पे बुकिंग की है। सो पूरी मार्केट में आज ऐसा ही हमको देखने को मिला है। यहाँ पे जो लोगों ने यहाँ पे निचले लेवल्स के ऊपर इसमें बाइंग वगैरह की थी, यहाँ पे अब अब यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करते हुए आज के दिन हमको इसमें देखने को मिले हैं। सो हो सकता है यहाँ पे कल के दिन भी हमको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है, जिसकी वजह से यहाँ पे थोड़ा हमको और भी डाउन साइड की ओर आता हुआ देखने को मिल सकता है। ओवरऑल हम देखें तो निफ्टी बैंक भी आप देखिए यहाँ पे अपने इसी लेवल के आसपास हमको देखने को मिलती है। यहाँ पे अब देखिए यहाँ पे अपने इसके जो मैंने ट्रेंड लाइन बनाई है इसके आसपास यहाँ पे अभी है और उसके बाद यहाँ पे हमको डाउन साइड की ओर देखने को मिला है। और यहाँ पे हो सकता है हमको यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन के आसपास यहाँ पे हमको दोबारा आती हुई देखने को मिल सकती है। सो यहाँ पे अभी थोड़ा सा इसमें कमजोरी देखने को मिली है पूरी मार्केट के अंदर। सो अभी यहाँ पे मैं कहूँगा अभी यहाँ पे हायर लेवल्स के ऊपर हमको यहाँ पे मार्केट देखने को मिल रही है। अभी आपको यहाँ पे बिल्कुल भी बाइंग नहीं करनी है, आपको फ्रेश पोजीशन कोई भी नहीं बनानी है। अगर मार्केट थोड़ा डाउन नीचे की ओर आती है तभी आप इसमें नई पोजीशन बनाएंगे, क्योंकि यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे अभी जो कोरोना वायरस का इम्पैक्ट है वो भी बिल्कुल भी ख़त्म नहीं हुआ है, लगभग यहाँ पे बढ़ता ही जा रहा है। लेकिन मार्केट जो है अपने पिछले हाई के भी यहाँ पे आप देखिए ऊपर हाई चल रही है अभी। सो यहाँ से मैं कहूँगा कि इसमें थोड़ा हमको डाउन ट्रेंड देखने को मिल सकता है, क्योंकि अभी यहाँ पे कोरोना वायरस की बातें जो है वो अभी थोड़ी हमको कम होती हुई देखने को मिली है, लेकिन यहाँ पे जो इसके केसेज है वो बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसकी वजह से मार्केट में अभी भी प्रेशर बना हुआ है, जिसकी वजह से मार्केट एकदम ऊपर की ओर नहीं जा रही है। सो यहाँ पे मैं कहूँगा भी तो आप थोड़ा वेट कीजिए, अगर आपको 175 के लेवल के आसपास देखने को मिलता है एसबीआई का शेयर तभी आप इसमें नई पोजीशन बना सकते हैं।
सो आज के दिन आप देखिए तीन बजे के डेटा के हिसाब से लगभग छः करोड़ जो शेयर हैं वो यहाँ पे लोगों ने ट्रेड किए हैं, जिनमें से एक करोड़ साठ लाख के आसपास लोगों ने यहाँ पे डिलीवरी उठाई है तकरीबन तेईस परसेंट के आसपास। सो यहाँ पे आप देखिए पिछले दो तीन दिनों के हिसाब से हम कहेंगे तो यहाँ पे हमको इसमें जो परसेंटेज वाइज हमको ज़्यादा देखने को मिला और यहाँ पे आप देखिए तकरीबन वन पॉइंट फिफ्टी एट एक, एक करोड़ और साठ लाख के आसपास लोगों ने डिलीवरी उठाई है तीन बजे के डेटा तक। सो यहाँ पे आप देखिए कल के मुकाबले हमको अच्छा खासा इसमें देखने को मिला है, क्योंकि यहाँ पे लोग जब भी यहाँ पे थोड़ी सी इसमें गिरावट होती है लोगों का यहाँ पे व्यू जो है वो यहाँ पे थोड़ा बुलिश बना हुआ है। सो लोग यहाँ पे मान रहे हैं कि यहाँ से ये फिर से थोड़ा जब भी इसमें डिप आती है तब इसमें आप यहाँ पे बाइंग लोग कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे मैं कहूँगा अगर आपको यहाँ पे बिल्कुल भी रिस्क फ्री चलना है तब आप यहाँ पे बिल्कुल भी अभी मत बाय कीजिए। अभी आप वेट कीजिए, अगर ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज को यहाँ पे सपोर्ट बनाता है तब आप चाहें तो इसमें थोड़ी पोजीशन यहाँ पे बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं कहूँगा अगर आपको बिल्कुल भी रिस्क फ्री करना है तब यहाँ पे मैं कहूँगा वन सेवेंटी फाइव के यहाँ पे जो इसका सपोर्ट बना हुआ है इसके आसपास इसमें आप बाइंग वगैरह कीजिए। सो अभी आप इस अभी थोड़ा वेट एंड वॉच कीजिए, क्योंकि मार्केट हो सकता है थोड़ा और नीचे की ओर आए या फिर हो सकता है अगर कोई अच्छी खबर आती है तब यहाँ पे मार्केट थोड़ा ऊपर की ओर जा सकता है। सो यहाँ पे ओवरऑल मार्केट जो है वो थोड़ी वॉलेटाइल रहेगी। यहाँ पे अभी हम कुछ नहीं कह सकते आज के दिन के हिसाब से ये हमको डाउन ट्रेंड देखने को मिला, लेकिन हो सकता है कल के दिन यहाँ पे अच्छी खासी हमको बाइंग भी देखने को मिल सकती है। सो यहाँ पे जब तक हमको दो तीन दिन यहाँ पे अगर नीचे की ओर आता है तभी हम यहाँ से कहेंगे थोड़ा डाउन ट्रेंड बना है, एक दिन की कैंडल के हिसाब से हम कुछ भी यहाँ पे नहीं कह सकते, जिसकी वजह से एस बी आई में भी हम यहाँ पे एक दिन की कैंडल के हिसाब से कुछ भी यहाँ पे नहीं प्रेडिक्ट कर सकते। सो ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जो जो लोग यहाँ पे शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में Demat account का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाके अपना Demat account फ्री में खुलवा सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल फ्री में आप अपना Demat account खुलवा सकते हैं और यहाँ पे शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं। सो मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार और चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए।